राष्ट सर्पर्थम की बात कारिकरम में आप सबी राष्टवासियों का हार दि उत्तरपडेश के मुख्यमंत्री योगिया दितिनाथ ने राजी परिवहन निगम के 50 वर्ष पूरा होने के अफसर पर आईजित कारिकरम को सम्भूधित किया इस अफसर पर उन्होंने 100 बसों का लोकारपन किया और साथ ही बाला सोर रेल दुरगटना में मारे गए पीड़तों और उनके परिवारों के प्रति सम्वेद ना व्यक्त की मुख्यमंद्री ने कहा कि सुरक्षिर सारवजनिक परिवहन पर यातरी का विश्वास बरकरार रहे यह जिम्मेदारी सरकार की है और सड़क दुरगटना के संबंद में परदेश की इस्तिती को देखते हुए सरकारी परिवहन निगम और प्राइवेट बस संचालकों के सम्मिलित संचालन से गाउं गाउं तक सारवजनिक परिवहन व्यवस्था सुनिश्चित करने का प्रयास होना चाहिए 15 मई 1947 आजादी के कुछी मेहने पहले उस समय के उत्तर प्रदेश में एक राज्किय परिवहन सेवा प्रारंब होई थी लोगों के सुगम यात्रा और सुरक्सित यात्रा के लिए यही राजकिये परिवहन सेवा 1972 में एक जोन 1972 को उत्तरप्रदेश परिवहन निगम के रूप में आगे बढ़ी और देश की सबसे बड़ी आबादी के राज्य में पब्लिक टांस्पोर्ड की सबसे बड़ी काई के रूप में कारे करते वे आज पचास वर्स की अपने एक सा सांदार यात्रा को आगे वढ़ाते वे लगातार कारे कर रही है इस उसर पर परिवहन निगम को मैं हिर्दे से बढ़ाई देता हूं आज राजधानी सेवा के जिन 93 बसेच को और साथ अन्य साधन बसेच को यहां पर प्रारंब क्या जा रहा है इसके लिए प्रदेश वास सांदा ही हम सब के सामने है कल आप सबने देखा होगा उडियसा के बाला सौर में कल सैंकाल बैंगलो रहावडा सुपरफास्ट एक्सप्रेस कोरो मंडल एक्सप्रेस और एक माल गाड़ी दुरगटना के सिकार हुए हैं इस भीशन दुरगटना में अनेक यात्रियों की मिर सबस्ता की और से अपनी संबेदना अब्यक्त करता हूं जो लोग इस दुरगटना में गंभी रूप से खायल हुए हैं उनके सीक्र स्वस्त होने की कामना भी करता हूं सुगम यात्रा और सुरक्सित यात्रा यह हर नागरिक का अधिकार है और यह सरकार का दाहित्व बनता है कि जिस विश्वास के साथ वा यात्रा एक पैसेंजर करता है हमें उस पैसेंजर की उस अधिकार को अपने करतब्यों का इमांदारी पुरवक निरवहन करते भी करना चाहिए हम सब के सामने सबक दुरगटना से होने वाली मौतों के आंकड़े अत्यंत भयावा हैं अगर एक वर्स के अंदर मैं उत्तर प्रदेश के ही आंकड़ों को प्रस्तुत करो तो इतन तो भयानक दृष से हम सब के सामने प्रस्तुत करते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोगोंने भारत सरकार के साथ मिल करके सभी कारिक्रम इमांदारी के साथ प्रभावी डंग से ला लोग भी करना चाहते हैं हमें उन लोगों को इस तरकार की स्विधा देनी होगी और केवल इसे निगम के अस्तर पर ही नहीं बलके आउसिकता पड़ते है प्राइबिट ऑपरेटर को भी एक रिगुलेशन के साथ जोड़ करके हर गाउं तक यातेयात की स्विधा हमें आरंब हुई है लेक्टिक बस सेवा के कारण लोगों में उसकी एक नई डिमांड बनी है हम वर्तमान में प्रदेश के दस सीटी के अंदर इलेक्टिक बस सेवा पर आरंब किये हैं और इतनी डिमांड है उसकी जहां जाओ हर बैक्ति कहता है हमारे यहां भी इस सेवा को सु स्वाल करके ही प्रिवहन निगम में बस का वेड़े को हम बढ़ा करने का प्रेयास करें हमारा प्रियासों प्रिवहन निगम की मौझुदा संसादन की विद्धित वह ही लेकिन साथ साथ प्राइविट ऑपरेटर को भी इसमें जोड़ करके प्रतेए गाओं को प्रतेएग सेवा के साथ जोड़ लेंगे तो उत्तरप्रदेश के अंदर दुर्गटनाओं की दर को भी हम और भी सड़क दुर्गटना से होने लिए मौत की दर को और नियुनतम स्तर पर नहाने में राश्तरप्रथम बंदे मातरां जाब उठा है भारत